इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक LMS बनाना सिखाऊंगा, यानी कि लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। अगर आपका कोई स्कूल है, कोई कॉलेज है, कोई यूनिवर्सिटी है, कोचिंग क्लासेस है, कंप्लीट कुछ भी जिसमें आप स्टूडेंट के ऊपर डील करते हो और आपको ऑनलाइन पढ़ाने के लिए उन स्टूडेंट को एक प्लेटफॉर्म चाहिए, एक वेबसाइट चाहिए जो मोबाइल के ऊपर भी सही दिखे, तो आज की वीडियो के अंदर आपको वही सीखने को मिलेगा। इसके क्या फीचर्स हैं हम वो भी डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी मैंने ये वाला ट्यूटोरियल बहुत पहले ही लॉन्च किया था, तो ये जो बेसिक वाला ट्यूटोरियल है ना, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पूरा का पूरा पैकेज यहाँ पे बनाना सीख सकते हो। और आज की वीडियो के अंदर हम कुछ प्रीमियम फीचर देखेंगे, जैसे कि लाइव क्लासेस कैसे ले इस वेबसाइट के ऊपर, कोर्सेज कैसे हम बेच सकते हैं, सर्टिफिकेट कैसे जनरेट होगा, स्टूडेंट के एनरोलमेंट करने हैं, ग्रेड निकालने हैं, असाइनमेंट, Quiz, ये तमाम फीचर हमारे इस वेबसाइट के अंदर होने वाले हैं। क्विक ओवरव्यू देता हूं मैं आपको इस प्रोजेक्ट का कि आप at the end of this video क्या बना पाओगे। ये आप देख पा रहे हो, ये मेरा होम पेज है, पीछे एक फोटोग्राफ लगी हुई है, यहाँ पे आपके लोगो और कुछ ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जो आपने कोर्सेज बनाए होंगे वो, उसके रिव्यूज़, रेटिंग, कितने स्टूडेंट एनरोल्ड हैं, किसने इसको पोस्ट किया है, कौन सी कैटेगरी है, फ्री है या पेड है, ये डिटेल्स आपको देखने को मिलेंगी। अगर पेड है तो उसका प्राइस यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद आपका एक ऑप्शन है कोर्सेज के पेज का, यहाँ पे आपके कोर्सेज लिस्ट होंगे। ऑब्वियसली जो हमने मेन पेज पे नीचे लिस्ट किया है कुछ उससे मिलता जुलता इंटरफेस आपको यहीं पे देखने को मिलेगा। नीचे स्क्रॉल करके आप सेकंड पेज की तरफ भी यहाँ पे जा सकते हो। डैशबोर्ड की बात करें तो यहाँ पे दो सेपरेट डैशबोर्ड आपको मिलेंगे। अगर कोई स्टूडेंट कोर्स बाय करता है, एनरोल करता है, चाहे वो फ्री वाला ही कोर्स क्यों ना हो, तो उसको उसका डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पे उसका नाम रहेगा, कितने कोर्सेज में एनरोल्ड है वो देखने को मिलेगा, अपना सर्टिफिकेट वगैरह यहाँ से वो डाउनलोड कर सकता है। मैं एज एन एडमिन हूँ एक्चुअली अभी लॉग्ड इन, तो मुझे एडमिन का डैशबोर्ड यहाँ पे देखने को मिल रहा है। डैशबोर्ड से अपने प्रोफाइल को भी वो यहाँ पे एडिट कर सकता है, यानी कि अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस वगैरह, वो डिटेल्स यहाँ से एडिट की जा सकती है। सिमिलरली यहाँ पे एक पैनल मिलेगा आपको इंस्ट्रक्टर रजिस्ट्रेशन का। इसके लिए मैं पहले यहाँ से लॉग आउट हो जाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लॉग आउट कर दिया है और अगर कोई लॉग्ड इन नहीं होगा और डैशबोर्ड एसेस करने का ट्राई करेगा, ऑब्वियसली उसको पहले लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लॉगिन का इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर आपकी वेबसाइट पे अगर आप अलाउ करते हो कि लोग आए, अपना अकाउंट क्रिएट करें, अपने कोर्सेज को अपलोड करें और पैसे कमाए, बदले में आपको भी कमीशन मिलेगा, तो उसके लिए आप इंस्ट्रक्टर रजिस्ट्रेशन का एक पैनल जो है वो अलाउ कर सकते हो। यहाँ डिटेल पास करके टीचर अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। और एक ऑप्शन है यहाँ पे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन का, स्टूडेंट भी अपना रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कर सकता है। कार्ट का एक ऑप्शन है, वो तब काम करेगा जब हम यहाँ से कोर्स को बाय करेंगे। कोर्स के पेज के ऊपर आने के बाद फ्री कोर्स भी हैं और पेड कोर्सेज भी हैं, आप दोनों को ब्राउज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे आ रहा हूँ, जावास्क्रिप्ट का एक कोर्स है मेरे पास नौ हज़ार रुपये का, आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे का।
मैं इसको ऐड टू कार्ट कर रहा हूँ, लॉगिन करने को कह रहा है और अगर अकाउंट नहीं है तो क्रिएट करने को कह रहा है। मैंने क्रिएट पे क्लिक किया और यहाँ पे स्टूडेंट अपना साइन अप करेगा और रजिस्टर के ऊपर उसे क्लिक करना है। ध्यान दे ईमेल एड्रेस वगैरह करेक्ट पास करे, क्योंकि आपके ईमेल के ऊपर एक बिल जनरेट होकर के भी आएगा, वहाँ पे आपका सर्टिफिकेट भी आएगा। लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, वापस अपने कोर्स पे आ जाओ, ऐड टू कार्ट करो। अब ये कार्ट में चला गया, व्यू कार्ट यहाँ से भी कर सकते हो और ऊपर भी वन आ चुका है, ठीक है। यहाँ से आपको क्या करना है, व्यू कार्ट या फिर आप डायरेक्टली चेकआउट भी कर सकते हो। मैं आपको लाइव ट्रांजैक्शन करके दिखाऊंगा। नौ हज़ार रुपये का कोर्स है, आप इसको debit card, credit card, ATM, Google Pay, जो मर्जी यूपीआई कर लो, वो सारे ऑप्शंस आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इवन स्ट्राइप अकाउंट का भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। वीडियो के अंदर ऑलरेडी मैंने आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में बता रखी है। अगर आपके पास कोई कूपन कोड है तो यहाँ से आप उसको प्रोवाइड कर सकते हो, और अगर नहीं है तो प्रोसीड टू चेकआउट के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्योंकि आप एक ट्रांजैक्शन करने जा रहे हो तो यहाँ पे आपको अपना नाम, अपना ईमेल एड्रेस, कंपनी नेम है तो दे दो, वरना ऑप्शनल है छोड़ सकते हो। कंट्री, अपना स्टेट वगैरह, वो सारा डिटेल यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है। ध्यान दे, यहाँ आपको जो भी ईमेल और फ़ोन नंबर दिखाई दे उसमें से कोई भी मेरा नहीं है, सारे मैंने डमी डेटा पास किए हुए हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, अपना कार्ड डिटेल्स प्रोवाइड करें। तो मैं यहाँ पे फटाफट से कार्ड डिटेल्स प्रोवाइड कर रहा हूँ और यहाँ पे आ जाएगा हमारा मंथ ऑफ एक्सपायरी और साथ में आ जाएगा आपका ईयर, और अपना सीवीवी नंबर वगैरह प्रोवाइड करके प्लेस ऑर्डर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे लोड हो रहा है। लोड होने के बाद यहाँ पे एक बिल सेंड कर दिया जाएगा स्टूडेंट को और यहाँ से स्टूडेंट अपने कोर्स को पढ़ना स्टार्ट कर सकता है। कैसे काम करेगा ये प्रोसेस मैं आपको दिखा देता हूँ। जब एडमिन अपने WordPress डैशबोर्ड में आएगा, जो कि आप आगे सीखने वाले हो, तो वू कॉमर्स के अंदर आपको यहाँ पे एक ऑर्डर देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हो डोमेन रेसर स्टूडेंट नाम से एक स्टूडेंट है और 33 सेकंड्स पहले उसने यहाँ पे नौ हज़ार रुपये की ट्रांजैक्शन की है। आप इस पर क्लिक करोगे, बल्क एक्शन पे जाओगे, प्रोसीड टू कंप्लीट करके अप्लाई कर दोगे। तो अभी ये प्रोसेसिंग पे है और ये यहाँ पे हो जाएगा आपका कंप्लीटेड। सिमिलरली आप जो चाहें वो कोर्स को यहाँ पे बाय कर सकते हो। तो अगर आपको रिक्वायरमेंट है किसी और कोर्स की तो वो भी आप यहाँ से खरीद सकते हो और ऑब्वियसली आपका स्टूडेंट भी यहाँ से बाय कर सकता है। नीचे स्क्रॉल करोगे तो नेक्स्ट पेज के ऊपर क्लिक करना है और हमने जावास्क्रिप्ट बाय किया था उसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इस कोर्स का कंटेंट आप यहाँ पे देख सकते हो और यहाँ से आप उसमें एनरोल कर सकते हो। और यहाँ से अगर आपको एक और कोर्स बाय करना हो तो आप कर सकते हो। मैं फटाफट से इसको ऐड टू कार्ट करके पेंटिंग वाले कोर्स को भी मैं यहाँ से बाय कर रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे एक और ऑर्डर प्लेस कर दिया है। ऑलराइट, इसके बाद अगर हम जाएंगे अपने कोर्सेज के पैनल में और एडमिन पैनल पे पहले हम आते हैं अपने डैशबोर्ड पे, और अगर हम इसको एक बार रिफ्रेश करें तो यहाँ से इस ट्रांजैक्शन को भी मैं अप्रूव कर देता हूँ। ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो चुका है और अगर आप चाहें तो नीचे एनालिटिक्स का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, इस ओवरव्यू के ऊपर आप क्लिक कर सकते हो ताकि आप एक्चुअली देख सको कब कितने कोर्स आपको सेल हुए, कितनी आपकी अर्निंग यहाँ पे हो चुकी है और कितने स्टूडेंट्स आपके एनरोल्ड है। इस ग्राफ को लोड होने में कुछ सेकंड का टाइम लग सकता है क्योंकि डेटा यहाँ पे फेच होकर के आता है। तब तक हम क्या करते हैं, अपने कोर्स को यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, सो मैं पेंटिंग वाले पे आ गया और कंटिन्यू कोर्स के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। तो आप चेक कर सकते हो ऑप्शन आ चुका है, इसको किसने पोस्ट किया है, बिगिनर है, क्या है, ये कोर्स कंटेंट है, नीचे हम देख सकते हैं उसमें। यहाँ पे आप देख पा रहे हो एक मीटिंग स्केड्यूल्ड है, इतने देर बाद एक मीटिंग यहाँ पे जनरेट होने वाला है, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि इसमें Live Classes भी प्रोवाइड की जा सकती हैं Zoom मीटिंग के ज़रिए, ताकि स्टूडेंट लाइव आपसे क्वेश्चन आंसर भी पुट कर सके। ठीक है, तो आपको अगर रिकॉर्डेड वीडियो रखना है तो वो रखो और Live क्लास रखना है तो Live क्लास भी आप यहाँ पे रख सकते हो। अब स्टूडेंट क्या करेगा, यहाँ से स्टार्ट कोर्स के ऊपर क्लिक करेगा और यहाँ से जो भी आपने कोर्स कंटेंट दिए होंगे वो उसे दिख जाएगा। ठीक है, तो अब क्या करेगा स्टूडेंट, यहाँ पे क्लिक करेगा और वीडियो उसकी प्ले हो जाएगी और वो पढ़ पाएगा। और जो Zoom मीटिंग है वो तो ऑलरेडी स्केड्यूल्ड है ही है। तो अगर इसके ऊपर क्लिक करें
Hey Insiders, welcome to Creator Insider. My name is Abhinav. I'm a program manager at YouTube.
तो ये वीडियो इस तरीके से प्ले हो जाएगा। और क्योंकि ये प्रीमियम चीज़ है जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पे ना यूट्यूब की कोई ब्रांडिंग है ना किसी और प्लेटफॉर्म की ब्रांडिंग है, डायरेक्ट आपको देखने में लगेगा कि आपकी ही वेबसाइट पे ये वीडियोस होस्टेड है। यही एक एडवांटेज है प्रीमियम चीज़ का। वरना अगर आप यूट्यूब की वीडियो को एम्बेड करने जाओगे तो वो कैसे काम करेगा मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। ये देख रहे हो, यूट्यूब का सिंबल आपको देखने को मिलेगा। ये देखो, अगर मैं पॉज कर दूँ इसको, यहाँ पे आप देखो मैं इसको वॉल्यूम ज़ीरो कर रहा हूँ और यहाँ पे आ गया चैनल का नेम, आपने देखा था no copyright song, listen now, इस पर क्लिक करके यूट्यूब के चैनल पे कोई पहुँच जाएगा और ये यूट्यूब वाली चीज़ें मुझे यहाँ पे दिखा रहा है। और अगर मैं इस वीडियो को पॉज करता हूँ तो सजेशंस मुझे नीचे आ रहे हैं। ये हमें नहीं चाहिए क्योंकि ये सजेशंस दूसरे के चैनल के हो सकते हैं। तो लोग ऐसा समझेंगे कि फ्री की वीडियोस जो यूट्यूब पे पड़ी हैं आपने उसके बदले पैसा ले लिया, तो ऐसे तो नहीं करना ना। दैट्स वाई इस स्पेशली इस ट्यूटोरियल के अंदर हम लोग प्रीमियम चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे आप एक वीडियो प्लेटफॉर्म को यूज़ करके जो डोमेन रेसर आपको प्रोवाइड करेगा उसके ज़रिए आप कुछ ऐसा इंटरफेस क्रिएट कर सकते हो
Welcome to Creator Insider. My name is
जहां पे वीडियो पॉज करने पर सजेशंस नहीं आएंगे और ये सारी चीज़ें आपकी नहीं दिखेंगी और पूरा कंप्लीटली फ्रेश और क्लीन लेआउट देखने को मिलेगा। तो स्टूडेंट यहाँ से कर सकता है। कंप्लीट जब उसके सारे लेसन्स हो जाएंगे तो स्टूडेंट यहाँ पे क्लिक कर सकता है। और अब अगर वो अपने मेन पेज पे चले जाए, जैसे कि अपने कोर्सेज के सेक्शन पे, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा कंप्लीट कोर्स। अगर स्टूडेंट इसके ऊपर क्लिक करता है तो नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा download certificate, view certificate. Student अपने सर्टिफिकेट को व्यू भी कर सकता है और डाउनलोड भी कर सकता है। मैं यहाँ पे डाउनलोड कर रहा हूँ, इसकी एक पीडीएफ फाइल जनरेट हो जाएगी जिसको आगे स्टूडेंट अपने लिए प्रिंट आउट ले सकता है। तो ये भी आप यहाँ से जनरेट करा सकते हो। तो यहाँ पे फाइल डाउनलोड हो चुकी है, मैं इसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये आप देखोगे सर्टिफिकेट यहाँ पे रेडी है। सर्टिफिकेट के 10-15 डिज़ाइन है अंदर, तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको चेंज कर सकते हो। तो इस तरीके से स्टूडेंट का एक सर्टिफिकेट भी जनरेट हो जाएगा।
यहाँ पे कुछ असाइनमेंट्स भी दिए हुए हैं जिसको स्टूडेंट पूरा कर सकता है। अगर आपने यहाँ पे कोई एग्जाम वगैरह कंडक्ट कराना है वो भी पॉसिबल है, और अगर आपने कोई Quiz पॉसिबल यहाँ पे कंडक्ट कराना है एमसीक्यूज टाइप का, तो वो भी यहाँ पे दिया हुआ है, कितने अटेम्प्ट्स कर सकते हैं, स्कोर क्या मिलेगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन्ड है। कहता फाइव प्लस सेवन कितना होता है, मैंने कहा ट्वेल्व होता है। सबमिट करता हूँ मैं इस Quiz को, तो यहाँ पे देखोगे एक परसेंटेज और रिपोर्ट कार्ड बनके तैयार हो गया कि मैं पास हो चुका हूँ, और सारे डिटेल्स यहाँ पे मेंशन्ड है कब मैंने इसको अटेम्प्ट किया था। वहीं अगर हम टीचर और एडमिन की बात करें, उससे पहले आप देखो यहाँ पे सेल्स मेरे रिफ्लेक्ट हो चुके हैं। आज दो सेल हुई है, एक आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे की हुई है, और ऐसे ही दोनों सेल यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो गए और टोटल पैसे आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। जब एडमिन अपने डैशबोर्ड पे आएगा तो यहाँ पे उसको एक ऑप्शन मिलने वाला है ट्यूटर LMS प्रो के अंदर Quiz अटेम्प्ट्स का। तो जितनों भी स्टूडेंट ने अपने एग्जाम दिए हैं, Quiz दिए हैं, उनके रिजल्ट्स यहाँ पे टीचर चेक कर सकता है। Zoom meeting के अंदर जा करके टीचर यहाँ से मीटिंग स्केड्यूल कर सकता है, एक मीटिंग क्रिएट कर सकता है और बच्चे उसको ज्वाइन कर सकते हैं। असाइनमेंट के अंदर यहाँ पे असाइनमेंट देखने को मिल जाएगा, कौन से बच्चे ने कितने असाइनमेंट कंप्लीट किए, कितना उसको मार्क्स मिला है, और ग्रेड बुक के अंदर यहाँ पे स्टूडेंट्स के ग्रेड बुक हमें दिख जाएंगे और जो भी हमने परसेंटेज दिए होंगे कुछ इस तरीके से वो काम करेंगे। इसके अलावा भी बहुत सारे फीचर्स हैं जो मैं आपको इसी वीडियो के दौरान डिस्कस करके बताऊंगा, जैसे कि enrolment, Google classroom, grade book, आपका Quiz, certificate, assignments, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो के अंदर बनाना सीखने वाले हैं। काफ़ी इजी रहने वाला है। अगर आपने ज़िंदगी में भी कभी कोई website नहीं बनाई है, आपको कोडिंग नहीं भी आती है, तो भी आप इस website को बहुत ईजिली क्रिएट कर लोगे with the help of WordPress और मुझे फॉलो करते हुए। तो without wasting any time directly हम लोग जंप करते हैं प्रैक्टिकल सेक्शन की तरफ और देखते हैं कैसे आप इसको क्रिएट कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फीचर्स मैंने आपको चेक करा दिए हैं। मैं एक चीज़ आपको और कहना चाहूँगा, ये जो आप इंटरफेस देख पा रहे हो ये मैंने एक घंटे लगा करके ऑलरेडी मेरी लास्ट वीडियो के अंदर सिखाया हुआ है कुछ महीने पहले, तो उसको रिपीट करके कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे हम एडिशनल फीचर्स को लगा रहे हैं, ठीक है, सर्टिफिकेट एंड ऑल जो मैंने आपको आज के डेमो में चेक कराया, तो हम स्पेशली उस पर फोकस करेंगे। आप इन पूरे प्रोसेस को बनाने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करो, वीडियो मिल जाएगी, उसको जा करके देखो और इतना बना करके आप यहाँ पे पहुँचो। इसके बाद हमें यहाँ पे चाहिए होंगे कुछ प्रीमियम फीचर्स की, तो वो डिस्कस कर लेते हैं, वो आपको कैसे मिलेगा। आपको जाना है गूगल पे और सर्च करना है domainracer LMS hosting. Description में भी आपको मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा और इसके बाद आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप कुछ ऐसे इंटरफेस के ऊपर पहुंचोगे और अगर आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप देख सकते हो नॉर्मल वीडियो जो होती है उसमें यूट्यूब के ब्रांडिंग्स रहती है, ये सारे डिटेल्स जो कि मैंने आपको डेमो में बता ही दिया है, और इस वाले वीडियो में ऐसा कुछ नहीं आएगा। नीचे अगर आप स्क्रॉल करोगे तो डिटेल्स आप चेक कर सकते हो। नॉर्मल केस में आपकी ब्रांडिंग रहेगी, रेलिवेंसी नहीं रहेगी, एड्स भी चल सकता है ऑब्वियसली, एडवर्टाइजिंग होगी, सजेशंस आपको मिलेंगे, लेकिन इस केस में ऐसा कुछ नहीं मिलेगा, सारी चीज़ें प्रीमियम क्वालिटी की होने वाली है।
नीचे स्क्रॉल करते हैं और आप Zoom मीटिंग कर सकते हो, certificate course, assignment, quiz, membership sell कर सकते हो। ये तो मैंने आपको प्रैक्टिकली दिखाई दिया है और आगे भी आप सीखने वाले हो। क्या मिलेगा आपको यहाँ पे? यहाँ पे आप देखो तो बाकी लोग क्या प्रोवाइड कर रहे हैं, कितने कॉस्ट पे, और डोमेन रेसर आपको कितने सस्ते रेट पे क्या प्रोवाइड कर रहा है, कंपैरिजन है। प्राइवेट वीडियो प्लेटफॉर्म मिलेगा नहीं मिलेगा, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे रीड कर सकते हो। हम डायरेक्टली बात करते हैं यहाँ पे प्लान्स की। अगर आप $104 खर्चते हो पर ईयर तो आप यहाँ पे एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हो अनलिमिटेड स्टोरेज के साथ। फ्री SSL certificate आपको मिल जाएगा, यानी कि HTTPS का सिक्योर कनेक्शन, और प्राइवेट वीडियो सोल्यूशन आपको मिलेगा जिसके ज़रिए आपकी यूट्यूब वगैरह की ब्रांडिंग शो नहीं होगी। और अगर आपको मल्टीपल वेबसाइट्स बनानी है तो आपके लिए ये प्लान काफ़ी सूटेबल रहेगा, $144 पर ईयर। ये कोई बहुत बड़ी अमाउंट नहीं है, सात आठ हज़ार रुपये में आपका काम बहुत बढ़िया तरीके से चलेगा। तो जो भी आपके लिए सूटेबल लगता है आपको, आप बाय नाउ पे क्लिक करें। बाय नाउ पे क्लिक करने के बाद ये आपको बोलेगा अपने लिए एक डोमेन नेम सेलेक्ट कर लो। डोमेन नेम यानी कि google dot com, facebook dot com, domain racer dot com, ऐसे ही आपका भी कुछ नाम आप प्रोवाइड करोगे स्कूल का। तो मैंने यहाँ पे लिखा cyber warriors LMS। जो भी आपको एक्सटेंशन चाहिए हो वो क्लिक करें और चेक करें। अवेलेबल है तो अच्छी बात है, नहीं है तो स्पेलिंग्स को आपको चेंज करना पड़ेगा और इसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू करें। जब तक ये लोड होता है मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें आपको क्या एडवांटेज है। देखो ये LMS Hosting के अंदर ना ये स्पेशली बनाया ही इसी के लिए गया है कि आपको ट्यूटर LMS प्रो खरीदना ना पड़े, क्योंकि अगर आप खरीदने जाओगे ना तो यहाँ पे मैं आपको एक बार प्राइस चेक करा देता हूँ। एक वेबसाइट 149, ऑलमोस्ट डेढ़ सौ डॉलर आपको सिर्फ इसी के लिए खरीदना पड़ेगा पर ईयर। देख रहे हो ना, पर ईयर है। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत महंगी पड़ जाएगी अगर आप इंडिविजुअल करने बैठोगे तो। उसके बाद वीडियो सॉल्यूशन जो है आपका, जो आपको वहाँ पे मिल रहा है, उसकी कॉस्ट है, मार्केट कॉस्ट है $49 पर मंथ। तो ये भी बहुत महंगा पड़ जाएगा आपको। लेकिन अगर आप LMS Hosting बाय कर लेते हो तो होस्टिंग आपको मिल ही रही है, साथ में आपको वीडियो प्लेटफॉर्म भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, और ये डेढ़ सौ डॉलर का ट्यूटर LMS भी आपको इसी के अंदर मिल रहा है, और साथ में आपका HTTPS कनेक्शन भी आ रहा है। तो ये एक एडवांटेज है। डिटेल्स आप यहाँ पे और डिटेल में रीड कर सकते हो, आपको क्या मिलने वाला है इसी कॉस्ट के अंदर, वो आप यहाँ से भी चेक कर सकते हो। ये सब आपके लिए फ्री है, तो ऑब्वियसली आप इसके ऊपर टिक लगाओगे और इसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू कर लेना है। कंटिन्यू करने के बाद अगेन कंटिन्यू करें एंड यहाँ से अपने डिटेल्स को देख लो, डोमेन वगैरह, वीडियो सॉल्यूशंस वगैरह को मिला करके आपका खर्चा कितना आएगा, ये सारी चीज़ें तो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। और उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें। जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो उसी तरीके से आपको अपना नाम, ईमेल ये सब प्रोवाइड करके अपना ऑर्डर कंप्लीट कर लेना है। ऑर्डर कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करें, यहाँ अपना ईमेल और पासवर्ड प्रोवाइड करके आपको लॉगिन कर लेना है। तो मैंने इसको अपना ईमेल और पासवर्ड प्रोवाइड कर दिया है। सिंपली लॉगिन के ऊपर क्लिक करें ताकि आप अपने डैशबोर्ड पे पहुंच जाएं।
डैशबोर्ड में लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको अपना इंटरफेस दिखेगा। जितने भी सर्विसेज, जितने भी डोमेन आपने सेलेक्ट किए होंगे वो आपको यहाँ पे दिखाई दे देंगे। आपको सिंपली यहाँ सर्विसेज पे क्लिक करना है। जिस भी डोमेन के ऊपर आप काम कर रहे हो उसके एक्टिव के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो एक ऑप्शन आपको नीचे मिलेगा स्क्रॉल करने पे, प्रीमियम वाईटी वीडियो सॉल्यूशन। तो ये आपके काम की चीज़ है पहली। दूसरा जो हमारे पास है वो ये है कि ओवरव्यू के सेक्शन में डाउनलोड का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद डाउनलोड, ये देख रहे हो आप ट्यूटर LMS, इसके डाउनलोड बटन के ऊपर आप क्लिक करें। डाउनलोड आपका स्टार्ट हो चुका है, 2.5 MB का है। इसके डाउनलोड होने का वेट करें। ऑलराइट, सो आप चेक कर पा रहे हो ये डाउनलोड हो चुका है। जिस भी जगह पे ये डाउनलोड हुआ है उस फोल्डर को आप ओपन कर लोगे। ओपन करने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा, tutor minus pro underscore version जो भी होगा उस टाइम पे, ये आपको देखने को मिलेगा। आप क्या करोगे, इसको ओपन करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फाइल मिलेगा और उसके अंदर हमारे काम की चीज़ है ये सारी चीज़ें। आप यहाँ से ऊपर स्क्रॉल करोगे और नीचे एक ऑप्शन है log in to C panel, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। बट एक्चुअली मैं दूसरे डोमेन के ऊपर अभी काम कर रहा हूँ, सो मैं बैक आ जाता हूँ एक बार। सो मैं इस वाले के ऊपर काम कर रहा हूँ, सो मैं एक्टिव के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद log in to C panel, log in to C panel, आप सी पैनल में पहुंच जाओ तो नीचे स्क्रॉल करो, फाइल मैनेजर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद पब्लिक अंडरस्कोर HTML जो आपको दिख रहा है इसको ओपन करें। डब्ल्यू पी माइनस कंटेंट के फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करें। ओपन करने के बाद प्लगइन्स के फोल्डर को भी ओपन करें। ये हो जाने के बाद आपको क्या करना है, अभी अगर आप डैशबोर्ड पे मेरे नोटिस करो, अगर मैं अपने डैशबोर्ड में आ जाऊं WordPress के, तो लेफ्ट हैंड साइड पे ट्यूटर LMS के अंदर मुझे यहाँ पे कुछ डिटेल्स मिलती हैं गेट प्रो का। अगर मैं एड ऑन्स के ऊपर क्लिक करूं तो ये चीज़ें मुझे सेपरेटली बाय करनी पड़ेंगी, जिनका प्राइस मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया। ये काफ़ी सारे फीचर्स हैं, आप चेक कर सकते हो। अगर मैं इसको काउंट करूँ तो टोटल 18 चीज़ें हैं हमारे पास। ये और भी बढ़ सकती है ऑब्वियसली, इसमें कुछ इंप्रूवमेंट होंगी तो आपको एक्स्ट्रा कुछ मिल जाएगा इन फ्यूचर। सो ये बाय नहीं करना मुझे। मैंने जो आपको फाइल बताया वो आप क्या करोगे, इस जगह पे आपको वो अपलोड करना है। कैसे अपलोड होगा, ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है अपलोड, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद सिलेक्ट फाइल का ऑप्शन आ रहा है या ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो, तो मैं ड्रैग करता हूँ और यहाँ ला करके ड्रॉप कर देता हूँ। यस के ऊपर क्लिक करना है आपको और इस प्रोसेस के होने का वेट करना है। तो ये जो प्रोसेस है हमारा यहाँ पे कंप्लीट होने वाला है कुछ ही सेकंड्स के अंदर। आप स्क्रीन के ऊपर चेक कर पा रहे हो 98% यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है और मेरे इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड थोड़ी सी स्लो है, इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा स्लो है।
सो ये 100% हो चुका है। अब आप चाहें तो इस पेज को यहाँ से कट कर सकते हैं, लेकिन कट करने से पहले मैं एक बार यहाँ पे आकर के इसे रिफ्रेश करूँगा। रिफ्रेश करने के बाद public underscore H T M L, W P content, plugins, और यहाँ पे आप चेक कर सकते हो जो हमने अपलोड किया वो है हमारा ट्विटर प्रो। ये देख पा रहे हो। आपको इसको राइट क्लिक करना है और एक ऑप्शन आपको मिलता है एक्सट्रैक्ट, इसके ऊपर क्लिक करें। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, इसे एक्सट्रैक्ट करें। ये आपको दिख जाएगा तो आप इसे क्लोज कर सकते हो और आपको इस पेज को एक बार रीलोड कर देना है। रीलोड करने के बाद ये प्रो वर्जन आपको दिखेगा, लेकिन ये ऐसे काम नहीं करेगा, इसका वर्जन नंबर दिया हुआ है और एक्चुअली इसके अंदर एक और फोल्डर है, तो हमें इस फोल्डर को बाहर मूव करना है। तो वो कैसे होगा, राइट क्लिक करो और यहीं पे एक ऑप्शन है मूव, कहाँ मूव करना चाहते हो। तो मैं उसको प्लगइन्स के फोल्डर में मूव करना चाहता हूँ, तो मैं ट्यूटर का नाम हटा रहा हूँ और इसको मैं यहाँ से मूव कर देता हूँ। एक फोल्डर पीछे जाएंगे तो एक्चुअली वो इसके अंदर ओवरराइट हो जाएगा, ठीक है। एक बार इसको रीलोड कर दो तो वो इसके अंदर ओवरराइट आपका हो जाएगा। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो ट्यूटर प्रो आपको अब देखने को मिल रहा है। अगर इसको हम ओपन करते हैं तो इसके अंदर हमारी सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। अगर मैं अपने WordPress डैशबोर्ड में आ जाऊं तो ये पहले बाय नाउ बोल रहा था, अभी भी बोलेगा क्योंकि अभी हमें एक काम पूरा करना है। नीचे स्क्रॉल करके प्लगइन्स पे हमें जाना पड़ेगा और यहाँ पे अब आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्यूटर LMS प्रो। अगर ये आपको देखने को मिलता है, इसका, इसका मतलब ये है कि आपने मेरे स्टेप्स को फॉलो करके प्रॉपरली अपने प्लगइन को इंस्टॉल कर लिया है, ठीक है। तो यहाँ से आपको उसको एक्टिवेट कर देना है। एक्टिवेट हो जाने के बाद आप चेक कर सकते हो, ये मैंने एक्टिवेट यहाँ पे कर दिया है ट्यूटर LMS प्रो, ये दिख रहा होगा आपको। अब आप आ जाओगे अपने डैशबोर्ड पे। अब आप चेक कर सकते हो कि पहले यहाँ पे ट्यूटर LMS था, अब प्रो आ गया और नीचे से बाय नाउ का ऑप्शन हट चुका है। और अगर मैं एड ऑन्स के अंदर जाऊँ तो यहाँ पे वो सारी चीज़ों से बाय नाउ का ऑप्शन हट चुका है और मैं किसी को भी यूज़ कर सकता हूँ। हम इसे देखेंगे कि इसमें से इंपॉर्टेंट क्या है हमारे काम का। वैसे आप इन 18 के 18 पूरे यूज़ कर सकते हो। ई कॉमर्स तो हमने प्रॉपरली पहले ही यूज़ कर लिया है, तो इसकी हमें फ़िलहाल यहाँ से करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आपको LMS Hosting के ज़रिए अपनी इन चीज़ों को प्रॉपरली सेटअप कर लेना है। अब सेटअप हो चुका है तो इन सारी चीज़ों को मैं यहाँ से कट कर रहा हूँ और आप चाहें तो इसको भी कट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम क्या करेंगे, अपने वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। ओपन हो गया। ध्यान दें मैं एज एन एडमिन लॉग्ड इन हूँ, आपके केस में आप एज अ स्टूडेंट हो सकते हो। मैं यहाँ से जा रहा हूँ डैशबोर्ड पे, जो मैंने कोर्सेज ऑलरेडी बाय किए हुए हैं उसके ऊपर हम जा कर के देखते हैं। तो एक एनरोल्ड कोर्स है मेरे पास यहाँ पे, अगर मैं उसके ऊपर चले जाऊँ तो यहाँ पे वो आप चेक कर सकते हो। हम क्या करेंगे, इसके अंदर कुछ फीचर्स को ऐड करेंगे। वो कैसे होगा, मैं आपको पहले वेबसाइट ओपन करके दिखाता हूँ। तो मैंने अपने वेबसाइट पे यहाँ पे पेंटिंग वाला कोर्स ओपन कर लिया है। नीचे अगर मैं स्क्रॉल करता हूँ तो एक चीज़ आप नोटिस करोगे, कोर्स के टॉपिक क्या है, इंट्रोडक्शन और रिक्वायरमेंट।
यहाँ वीडियो लेक्चर्स है, मुझे यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आंसर कराने हैं, असाइनमेंट कराने हैं, Quiz कराना है, तो वो कैसे सेटअप किया जाए। तो इस चीज़ को करने के लिए यहाँ पे मैं क्या करूँगा, अभी देखना आप, मैं Quiz सेटअप करूँगा। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, इस जगह पे आकर के कुछ चीज़ों को एक्टिवेट कर लेता हूँ जो कि हम यूज़ करेंगे। अभी आप देखो ट्यूटर LMS में course, category, tags, student, announcement, question and answer, quiz attempt, आपके एड ऑन्स, सेटिंग्स और टूल, इतने ही ऑप्शन है। मैं यहाँ पे एनरोलमेंट को भी ओपन कर लेता हूँ, ग्रेड बुक को भी कर लेता हूँ और Quiz को भी कर लेंगे हम लोग यहाँ से, असाइनमेंट को भी करेंगे, certificate को भी करेंगे और देख लेते हैं अगर हमें यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट है तो जूम को भी हम करेंगे। तो इन सारे फीचर्स को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। इसको करने के बाद डैशबोर्ड पे आ जाओ एक बार। अब अगर आप ट्यूटर LMS पे माउस लेके जाओगे तो बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, assignment, enrolment, Zoom, grade book, add ons, quick quiz attempts, announcement, बहुत सारे फीचर्स एक्स्ट्रा आपको देखने को मिलेंगे। इवन एक स्टूडेंट का सेक्शन भी है। इन सबको हम यूज़ करेंगे। अभी हम अपने कोर्स के सेक्शन में आते हैं और उसमें कुछ इम्प्लीमेंटेशन करके देखते हैं। तो यहाँ से मैं आता हूँ मेरे कोर्स पे और पेंटिंग वाले कोर्स का ही हम कंसिडर कर रहे हैं कि इस जगह पे हमें कुछ इम्प्लीमेंट करना है तो वो कैसे होगा। नीचे स्क्रॉल करके इसे मैं यहाँ से एडिट कर रहा हूँ। एडिट करने के बाद अब यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस हमें देखने को मिलेंगे। हो सकता है ये मिनिमाइज्ड हो कोर्स बिल्डर आपका, तो इसे आप एक बार ओपन कर लेना। और यहाँ पे मान लीजिए कि मुझे इंट्रोडक्शन वाले चैप्टर में यहाँ पे एक Quiz इंक्लूड करना है। पहले आपको सिर्फ लेसन का ऑप्शन मिल रहा था, क्योंकि हमने यहाँ से Quiz को एनेबल किया है, असाइनमेंट को एनेबल किया है, तो हम दोनों यूज़ कर सकते हैं। मैं इस पर क्लिक करके कहता हूँ कि मुझे एक Quiz इंप्लीमेंट करना है। कहता Quiz का क्या टाइटल देना चाहोगे, तो यहाँ पे मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन लिख रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिखा फर्स्ट Quiz और इसके बाद सेव के ऊपर मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद कहता क्वेश्चन बताओ, तो मैंने इसके ऊपर क्लिक किया और यहाँ आ जाएगा आपका क्वेश्चन। तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ what is five plus seven equals to. Obviously ये आपके केस में आपके अकॉर्डिंग Quiz होगा, मैं बस आपको एक डेमो दिखा रहा हूँ। कहता ये Quiz कैसा है, ट्रू या फॉल्स है क्या? मैंने कहा नहीं भाई, ये तो एमसीक्यू है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। क्या आंसर देना ही पड़ेगा इस क्वेश्चन का? हाँ, मैंने कहा ऑब्वियसली अगर स्टूडेंट ने पढ़ा है तो उसको ये सॉल्व करना पड़ेगा। रैंडमाइज का मतलब ये होगा कि Quiz जो है आपके ऊपर नीचे ऑर्डर में आएंगे और उसके ऑप्शंस जो हैं हर यूज़र को या हर रिफ्रेश पे ऊपर नीचे ऑप्शंस दिखेंगे, ताकि लोग फ़ोन पे बात ना कर ले कि पहले का आंसर ए है, तो ये रैंडम तरीके से आता रहेगा, आंसर आपका मैच कर जाएगा। कहता इस आंसर के लिए कितने पॉइंट यूज़र को मिलेंगे, लेट्स गो विद टेन पॉइंट्स, कि इस आंसर के लिए यूज़र को टेन पॉइंट्स मिलेंगे। क्या पॉइंट को डिस्प्ले करना है? मैंने कहा दिखा दे। डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं लिख रहा यहाँ पे, आंसर पूछ रहा है। अब ये आंसर का सेक्शन है मेरा यहाँ पे ऐड एन ऑप्शन के कारण। फाइव प्लस सेवन मेरे केस में आंसर ट्वेल्व है।
जो भी आपके क्वेश्चन का आंसर होगा वो आप लिखें एंड यहाँ पे आपको सेव के ऊपर क्लिक करना है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है ऑब्वियसली, तो एक से ज़्यादा ऑप्शन आपको देना पड़ेगा। सो ये बन करके मेरा रेडी है इस जगह पे। ऐड एन ऑप्शन पे दोबारा क्लिक कर रहा हूँ मैं और एक आंसर और दे देता हूँ मैं यहाँ पे, लेट्स गो विद 15, और इसे मैंने यहाँ पे सेव कर लिया। इसी तरीके से हमें और दो ऑप्शन यहाँ पे क्रिएट करने हैं। तो मैंने यहाँ पे चारों ऑप्शंस ऐड कर दिए हैं और जो भी आपका करेक्ट आंसर है उसके ऊपर आपको टिक लगाना है। कुछ एडिट करना हो यहाँ से कर लो, डिलीट करना हो यहाँ से कर लो। और इसके बाद एक ही ऑप्शन है नीचे सेव एंड कंटिन्यू का, इसके ऊपर क्लिक करें। सेव हो जाने के बाद आपको ये ऑप्शन देगा कुछ इस तरीके का, और आप यहाँ से और भी कोई ऐड करना चाहते हो, क्वेश्चन ऐड करना चाहते हो तो कर लो। नेक्स्ट पे क्लिक करो, कुछ ऑप्शंस आपको ये बोलेगा क्या कोई टाइम लिमिट है, एक बार बंदा इस Quiz को शुरू करे तो। ऑब्वियसली अगर आप एग्जाम कंडक्ट करा रहे हो तो आप यहाँ पे टाइम, मिनट्स, आवर्स, सेकेंड्स जो भी आपको देना है दे देना। या ऑब्वियसली बच्चों के इंटरनेट कनेक्शन स्लो हो सकते हैं तो आप एक दिन, दो दिन, वीक्स का टाइम दे दो बच्चों के लिए ताकि उनको भी कोई प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे आओगे तो कितने अटैम्प्ट वो कर सकता है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में तो मैं कहूँगा भाई एक बार अटैम्प्ट करे बस बात खत्म, दैट्स इट. पासिंग ग्रेड क्या है, तो पासिंग ग्रेड के अंदर मैंने कह दिया इसको कम से कम 33% तो स्कोर करे। ग्रेड यहाँ पे मेंशन है। मैक्सिमम क्वेश्चन या फिर ग्रेड की अगर हम बात कर रहे हैं तो चलो मैं मान के अज्यूम करके चलता हूँ कि इस Quiz के लिए 10 पॉइंट बच्चे को मिलेंगे और 10 में से 10 पूरे स्कोर करने हैं और कितने मार्क्स मैक्सिमम मिल सकते हैं वो भी 10 है। यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है, ठीक है। ये सब सही करके आप इसको सेव कर दो और ऊपर आकर के सेव दिखा देता है तो आप इसको कट कर सकते हो। अब एक Quiz आपका रेडी है। कैसे देखेंगे इसको हम, यहाँ पे आते हैं एक बार और इसको रिफ्रेश करके देखते हैं। रिफ्रेश करने पे अब आपको दिखाएगा फर्स्ट Quiz, जो भी मैंने टाइटल दिया। ऑब्वियसली Quiz तो यहाँ ओपन नहीं कर सकता ना मैं, तो वो हमें अंदर लेकर के चला जाएगा जहाँ बच्चा इस क्वेश्चन को पढ़ेगा और इस अटेम्प्ट करेगा इस क्वेश्चन को और इस कोर्स को देखते हुए। यहाँ से तो हम डायरेक्टली आ गए, बट मैं आपको प्रॉपरली जाके दिखाता हूँ। हम जाएंगे अपने डैशबोर्ड पे, जो भी स्टूडेंट होगा अपने एनरोल्ड कोर्सेज में जब वो पढ़ रहा होगा तो हम पेंटिंग के कोर्स में चले जाते हैं, स्टार्ट कोर्स करते हैं और जब वो इन लेसन्स को कंप्लीट कर लेगा उसके बाद फर्स्ट Quiz का एक ऑप्शन है, उसके ऊपर स्टूडेंट को जाना है और फिर आप वही इंटरफेस पे आ जाओगे जहां स्टूडेंट अपने Quiz को अटेम्प्ट करेगा। कहता है एक ही क्वेश्चन है, एक ही अटेम्प्ट मिलेगा करने को और एक ही अटेम्प्ट रिमेनिंग भी है, कम से कम 10 स्कोर करना है। स्टार्ट Quiz के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे Quiz हमारा ओपन हो गया। कहता है एक ही क्वेश्चन है, ऑब्वियसली Quiz नंबर 1, मार्क्स 10 पॉइंट मिलेंगे, 10.00 है, पॉइंट यहाँ पे है, ध्यान देना। 5 प्लस 7 कितना होता है, तो मैंने कहा 12। अगर गलत आंसर करूंगा तो ऑब्वियसली दिखा देगा रॉन्ग है, बट मैंने करेक्ट पे टिक लगा दिया और सबमिट कर देता हूँ मैं इसको। सबमिट करने के बाद ये जनरेट हो गया यहीं पे स्टूडेंट का। कहता है एक क्वेश्चन अटेंड किया था, इतने बजे अटेंड किया, ताकि आपका प्रिंसिपल, क्लास टीचर जो भी है वो चेक कर पाए ना प्रॉपरली। 10 पॉइंट मिल गए हैं, 100% पूरा मिल गया बच्चे को और बच्चा पास हो गया। व्यू अटैम्प्ट देख सकते हैं हम, अभी तक बच्चे ने क्या क्या अटैम्प्ट मारे हैं, कौन कौन से आंसर कब टिक किए, और यहाँ से हम नेक्स्ट करेंगे। ऑब्वियसली नेक्स्ट करने के बाद जो भी यहाँ मैंने दिया होगा चैप्टर नंबर 2 पे आ जाऊंगा मैं। तो कुछ इस तरीके से आपको Quiz को सेटअप करना है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से आ जाता हूँ डैशबोर्ड पे क्योंकि ये तो बच्चे का पैनल है, जो टीचर्स होंगे, एडमिनिस्ट्रेटर होंगे एकेडमी के, वो कैसे चेक करेंगे। तो यहाँ पे उन्हें ट्यूटर LMS के अंदर एक ऑप्शन मिलता है Quiz अटेम्प्ट्स का, उसके ऊपर चले जाना है और उसके ऊपर जा कर के देखेंगे। मैंने आपको पहले ही कहा कि मैं as an admin logged in हूँ, तो बच्चे का नाम यहाँ पे आएगा, उसका ईमेल आएगा, Quiz जो आपने टाइटल दिया था वो, पेंटिंग, बच्चे का नाम और ईमेल आपके सामने आ जाएगा और साथ में कितने क्वेश्चंस उसने अटैम्प्ट किए और कितने करेक्ट हैं वो आपका यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। तो इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए, यहीं से आप रिजल्ट कैलकुलेट कर सकते हो ऑनलाइन और आपका काम जो है वो कंप्यूटर सिस्टम करके दे रहा है, मैनुअली आपको कुछ नहीं करना। तो ये तो था Quiz. अब हमारे पास एक ऑप्शन है यहाँ पे असाइनमेंट का, वो भी हम दे सकते हैं। वो कैसे होगा, सेम ऑप्शन है उसका भी। इसी पेज के ऊपर एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा फिर असाइनमेंट का, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद असाइनमेंट का टाइटल दे दो, जैसे कि कैन you solve this या can you answer this question, कुछ ऐसा आप लिखो। और कुछ ऑप्शन है नहीं यहाँ पे, कोई अटैचमेंट अटैच करना है कर दो, टाइम लिमिट देनी है वो दे दो, पॉइंट्स कितने मिलेंगे वो दे दो, पास होने के लिए कितने पॉइंट चाहिए वो दे दो यहाँ पे। और यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, मैंने कहा कैन यू सॉल्व दिस, या फिर इसकी जगह पे एक मैसेज लिख देते हैं, ये मैंने लिख दिया। अब यहाँ से मैं क्या करूँगा, अपडेट करूँगा। ऑब्वियसली यहाँ पे बच्चे को अपना आंसर लिखना है अपने पैनल से, तो वो आंसर मैं ऑटोमेटिकली वेरीफाई नहीं करूँगा, एक यूज़र बैठ करके उसको पढ़ करके वेरीफाई करेगा। तो यहाँ पे हम आते हैं, स्टूडेंट आ जाएगा अपने पैनल पे और यहाँ पे आपको दिखेगा एक option from where you are learning. अब स्टूडेंट इसके ऊपर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद कहता कोई लिमिट नहीं है, आराम से सबमिट करो, क्योंकि मैंने कोई लिमिट दी भी नहीं है। सबमिट असाइनमेंट का एक ऑप्शन आ रहा है। जब इस असाइनमेंट को मैं सबमिट करूंगा तो यहाँ पे आंसर पूछ रहा है, तो मैंने कहा cyber warriors, मेरा आंसर है cyber warriors YouTube channel. Obviously बच्चा पूरा पैराग्राफ लिख सकता है, तो उसे वेरीफाई करना बहुत ज़रूरी है। सबमिट के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया तो ये सबमिट हो गया, योर आंसर cyber warriors. ओहो, यूट्यूब का स्पेलिंग मैंने मिस्टेक कर दिया, खैर कोई बात नहीं। अब यहाँ पर रिजल्ट जनरेट नहीं हुआ क्योंकि एडमिन इसे अप्रूव करेगा। अब वो अप्रूवल कहाँ से मिलेगा, इसी जगह पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन असाइनमेंट का, इसके ऊपर क्लिक करें तो ये आपको दिखाएगा भाई थोड़ी देर पहले पेंटिंग में इस बच्चे ने क्वेश्चन अटेम्प्ट मारा है, क्या आंसर दिया है उसने, हम उसे इवेल्युएट कर सकते हैं। और एक्चुअली हम यहाँ पे क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो अगर मैं इसको ओपन करूँ तो यहाँ पे मैं उस स्टूडेंट का आंसर देख सकता हूँ। ठीक है, मैं या तो डिलीट कर दूँ इसको कि नहीं यार ये तो गलत है, या मैं इसको इवेल्युएट कर दूँ। इवेल्युएट करने पे कहता ये उसका आंसर है, यहाँ से भी मैंने देख लिया कितने पॉइंट इसको देना चाहोगे, मैंने कहा टेन पॉइंट्स मिलते हैं इस बच्चे को। कोई आंसर फीडबैक देना चाहोगे तो मैंने कहा गुड। और इसके बाद इवेल्युएट दिस सबमिशन के ऊपर क्लिक करें, ये हो गया। जब बच्चा बाद में आएगा यहाँ पे, जिस दिन पे आपने बोला होगा रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, तो इस दिन पे उसको देखने को मिलेगा यू रिसीव्ड टेन पॉइंट्स, पास हो चुके हो। ग्रेड फेल दिखा रहा है लेकिन एफ, इसको हम सही करेंगे, डोंट वरी। तो यहाँ से बच्चे को अपना रिजल्ट देखने को मिलेगा।
ठीक है, अब बारी आती है ग्रेड की, तो उसके लिए भी आप यहीं पे आ जाओ अपने डैशबोर्ड पे और ट्यूटर LMS के अंदर आपको एक ग्रेड बुक का ऑप्शन मिलेगा जो कि हमने एनेबल किया था। नो इनफ डेटा आ रहा है, कुछ रिकॉर्ड्स यहाँ पे होने चाहिए ताकि ये उसको दिखा सके। ग्रेड बुक के ऊपर आपको क्लिक करना है और खुद का आप यहाँ से बना सकते हो। मैं एक बना बनाया इंपोर्ट कर लेता हूँ, तो ये मेरे पास आ गया कि भैया अगर कुछ स्कोर किया ही नहीं, 29 तक है तो बच्चे को एफ ग्रेड दे करके फेल कर दे और इसमें सी ग्रेड, ऐसे कर करके कुछ परसेंटेज लिखे हुए हैं कि अगर 90 से 100 मार्क्स आते हैं तो मतलब 4.0 बनेगा और वो जो होगा पास होगा। यहाँ ग्रेड्स मेंशन है, अगर आपको लगता है कि कुछ सही नहीं है, डिलीट करना है तो कर लो, एडिट करना है तो यहाँ क्लिक करके आप यहाँ से ग्रेड नेम, ग्रेड पॉइंट सारी चीज़ें चेंज कर सकते हो। सब कुछ डन कर दो, उसके बाद आपको अपडेट कर देना है। और यहाँ से अब आते हैं स्टूडेंट अपने पैनल पे और रिफ्रेश करता है क्योंकि हमने ग्रेड दे रखा है। तो यहाँ पे स्टूडेंट का अपना ग्रेड यहाँ पे दिखेगा। खैर वो अभी भी फेल लिखा हुआ है जिसको हम सही करेंगे। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी। 10 पॉइंट्स मिली है आउट ऑफ कितने पॉइंट्स वो मेंशन नहीं है। अब जब मेंशन ही नहीं है तो हो सकता है ये उसको 100 ट्रीट करे, इसलिए वो उसको फेल दिखा रहा है। देख रहे हो 0.0 यहाँ पे दिखा रहा है। तो ये जरा हम जाते हैं असाइनमेंट में और उसको सही करते हैं। तो मैं इसके लिए आ गया असाइनमेंट में, जो मेरा ये है ना, इसके ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन है कि कितने पॉइंट्स दे रहे हो, और ये देख रहे हो मिनिमम पासिंग स्कोर, वो भी मैं 10 कर देता हूँ और इसको मैं यहाँ से अपडेट कर देता हूँ। मैंने अपडेट कर दिया इसको और एक बार दोबारा जाके मैं श्योरिटी कर लेता हूँ तो यहाँ पे 10 10 पॉइंट्स हो चुके हैं। चलिए जी परफेक्ट है। अब मुझे मालूम है कि कम से कितने में से 10 उसे मिला है। रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे 10 पॉइंट्स आउट ऑफ 10 पॉइंट, लेकिन स्टिल यहाँ पे फेल देखने को मिल रहा है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, और भी सॉल्यूशन है इसके लिए। तो मैंने यहाँ पे 1 से 2 मिनट वेट किया, चीज़ों को लोड होने में कई बार टाइम लग जाता है। तो ये कहता पॉइंट वन था और ये मिला है एफ ग्रेड, हमारा फाइनली ग्रेड यहाँ पे आ गया। तो इसे आप एक बार एक्चुअली सेव करके 100 लिख देना फर्स्ट ऑफ ऑल इसको, भले ही हमने पीछे 10 बाय 10 लिखा है, यहाँ आप इसे 100 लिखोगे। 100 करने के बाद इसे एक बार आप रिफ्रेश करोगे और वेट करोगे तो पास आ गया हमारे पास, ग्रेड नहीं बन करके आया। वापस आते हैं हम यहाँ पे और इसे वापस हम 10 कर देते हैं। मैंने कहा आपको चीज़ों को लोड होने में टाइम लगता है। अब अगर मैं यहाँ आकर के रिफ्रेश करूँ तो अब आप देखोगे ए प्लस ग्रेड आ गया और वो इशू हमारा सॉल्व हो गया। तो स्टूडेंट को उसका ग्रेड कुछ सेकंड्स के अंदर प्रॉपरली रिफ्रेश होकर दिख जाएगा। 10 में से 10 पॉइंट मिल गया भाई, 4.1 की ग्रेड आई और ये हमारा ग्रेड का पैनल जो है वो कुछ इस तरीके से काम करता है। तो अब तक हमने 3 इंटरफेसेस को ट्राई कर लिया, हमने असाइनमेंट कर लिया, हमने Quiz कर लिया और हमने ग्रेड को यूज़ कर लिया। और क्या हमने यहाँ पे अलाउ किया है? चलिए अब अगर, अगर हमारा ये हो चुका है तो हम जाते हैं ज़रा असाइनमेंट में। तो ये तो मैं पहले ही देख पा रहा था। अब एक ऑप्शन है मेरे पास ऊपर, मैं चेक कर लेता हूँ कुछ ग्रेड बुक का। तो अभी भी यहाँ पे डेटा नहीं है, कुछ स्टूडेंट्स आ जाएंगे तो आपका ये फिल हो जाएगा। यहाँ अगर आप स्टूडेंट पे क्लिक करोगे तो वो स्टूडेंट आपके सारे के सारे आप यहाँ देख सकते हो, नंबर ऑफ स्टूडेंट पूरा लिस्ट आप उनका डेटा के साथ देख सकते हो। चलिए जी, तो कुछ इस तरीके से आपको इसको इम्प्लीमेंट करना है।
अब बारी आती है, यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको दिखाना चाहूँगा जो कि मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में, ये बाकी LMS से अलग कैसे है। तो यहाँ पे आपकी कोई वीडियो हो सकती है और ये एक्चुअली मैंने यूट्यूब की वीडियो यहाँ पे एम्बेड की है। आपको ही पता है अगर आप सर्वर के ऊपर डायरेक्टली वीडियो अपलोड कर दो, किसी का भी सर्वर हो वो लोड पड़ जाएगा। यूज़र के लिए भी दिक्कत कि इंटरनेट उसका वेस्ट हो रहा है और वीडियो नहीं चल रही और आपके सर्वर का भी लोड बढ़ेगा, तो वो चीज़ अपने को नहीं करना है। वीमियो एक सॉल्यूशन है, लेकिन वो फिर आपको बहुत महंगा पड़ जाएगा। मैं यहाँ पे आपको फ्री की चीज़ बता रहा हूँ, उसके लिए एक टूल बनाया गया है स्पेशली जो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसी के साथ दिया गया है होस्टिंग में। जब यूज़र कोई वीडियो को प्ले करता है तो वो प्ले तो होगा, लेकिन पॉज करते ही सजेशंस आ जाएंगे। ये सिमिलर चैनल के भी हो सकते हैं और दूसरे चैनल के भी हो सकते हैं। तो बंदे को लगेगा यूट्यूब के ट्यूटोरियल के लिए मुझसे पैसे लिए जा रहे हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। दूसरी चीज़, यहाँ क्लिक करके कोई भी person watch on YouTube, watch later, ये वो करके चैनल के ऊपर जा सकता है, जो कि हम नहीं चाहेंगे। एक ऑप्शन आपके पास है कि उसको अनलिस्टेड कर दो, बट स्टिल यूट्यूब का इंटरफेस तो दिखेगा ना आपको। वो चीज़ें अपने को नहीं करनी है। तो इसको मैं रिप्लेस करूंगा डोमेन रेसर के वीडियो प्लेटफॉर्म से जो हमें वो प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके लिए क्या करते हैं, पहले तो मैं आ जाता हूँ अपने कोर्स के सेक्शन में और इस कोर्स को पेंटिंग वाले के पहले वाले को करके दिखाता हूँ। आपको सारे के सारे वैसे ही करने हैं। तो मैं आता हूँ पेंटिंग में और इसको एडिट कर लेता हूँ। एडिट करने के बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं तो जहाँ पे हमने अपना कोर्स दिया है, इंट्रोडक्शन का चैप्टर है, इंट्रोडक्शन टू द कोर्स है, इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं। और नीचे मैंने एक यूआरएल पास किया है यूट्यूब का। ये जो लिंक है ना, ये एक्चुअली मैंने आपको दिखाने के लिए एक नो कॉपीराइट सॉन्ग यहाँ पे लगा रखा है, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से चाहें तो डिलीट कर सकते हैं। डिलीट करने के बाद हमें क्या करना है, देखिए आप लोग जो ट्यूटोरियल्स अपलोड करोगे डायरेक्टली आप किसी भी सर्वर पे करोगे तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लोड क्रिएट करेगा सर्वर के ऊपर भी। नो डाउट आप जा सकते हो ऐसे चीज़ों के लिए जहां आप सोच सकते हो कि यूट्यूब भी तो ऐसा करता है, वो तो डाउन नहीं होता, तो ठीक है, उसके लिए आपको बहुत महंगे सर्वर की ज़रूरत पड़ेगी। एक नॉर्मल पर्सन के लिए वो अफोर्ड कर पाना आसान नहीं है। तो हम क्या करेंगे, आप लोग यहाँ पे सिंपली अपना एक यूट्यूब चैनल क्रिएट करोगे। देखिए बड़ा ही सिंपल है, दुनिया भर के ट्यूटोरियल आपको मिल जाएंगे, how to create a YouTube channel, how to upload a video on YouTube. उस तरीके से आपको अपनी वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर देनी है। अपलोड उसको करोगे तो अनलिस्टेड आपको करना है, ठीक है। अनलिस्टेड वीडियोस कुछ इस तरीके से दिखती है। बाय डिफ़ॉल्ट आपका यहाँ पे पब्लिक वगैरह का ऑप्शन आता है। तो आप जब अपलोड करोगे तो उसे अनलिस्टेड करोगे।
अनलिस्टेड में क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। जिसके साथ आप लिंक शेयर करोगे बस वही पर्सन आपकी वीडियो को देख सकता है और कोई नहीं देख सकता। इवन आपके चैनल पे भी आएगा तो कोई वीडियो उसको दिखाई नहीं देने वाली। तो आप चेक कर सकते हो 7100 व्यूज़ हैं इस वीडियो के ऊपर। तो ऐसे ही आपको भी अनलिस्टेड करना है, ठीक है। अनलिस्टेड करने के बाद आप क्या करोगे, उस वीडियो का लिंक आपको कर लेना है कॉपी। ऑब्वियसली आपका ये प्लेटफॉर्म है तो आपकी ही वीडियोस यहाँ पे रहेंगी। मैंने यहाँ पे यूट्यूब से रैंडमली कुछ वीडियोस को उठा लिया है और आपको उस लिंक को कर लेना है कॉपी। इसके बाद आपको जाना है डोमेन रेसर पे और लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद अपना ईमेल और पासवर्ड प्रोवाइड करें एंड लॉगिन करें। सेम वही प्रोसेस है, अपने सर्विस वाले पे आ जाओ, अपने डोमेन पे आ जाओ और नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा premium Y T video solution. Access now के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे ये आपको पूछ रहा है कि वीडियो का यूआरएल प्रोवाइड करो। मैंने आपको बता दिया है तो वही मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे ला करके पेस्ट कर देता हूँ और सिंपली आपको क्रिएट पे क्लिक करना है। इतनी मेहनत क्यों करनी पड़ रही है एक बार बता देता हूँ। आप देख रहे हो जब मैं इस वीडियो को पॉज कर रहा हूँ तो दूसरे सजेशंस आ रहे हैं, ये इस चैनल के भी हो सकते हैं या दूसरे चैनल के भी हो सकते हैं। दूसरी चीज़, वॉच लेटर ये वो, यहाँ पे कोई भी क्लिक करके एक्चुअली यूट्यूब पे चला जाएगा तो वो हम नहीं चाहेंगे ना। तो अब डोमेन रेसर के इस वीडियो प्लेटफॉर्म ने आपको नीचे प्रोवाइड किया है एक कोड, आई फ्रेम का कोड है जिसको आप एम्बेड कर सकते हो। कैसे होगा वो, यहीं पे आ जाओ और ये जो आपने इसको डिलीट किया इसकी जगह पे आपको लगा देना है एम्बेडेड, ठीक है। और यहाँ पे ये आपको बोलेगा पेस्ट करो, तो वो आपको यहाँ पे सिंपली पेस्ट कर देना है। ड्यूरेशन वगैरह यहाँ पे आप दे दो, जो भी है आपका आवर्स, मिनट्स और सेकंड जितने भी इस वीडियो के हैं। एक बार खैर ये पूरा प्ले हो जाएगा तो अपने आप ये अपने आप ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। फिलहाल आप यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करोगे। अपडेट करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हो करंटली ये है और यूट्यूब के पूरे के पूरे सिंबल्स है, आइडेंटिफाई हो पा रहे हैं। तो मैं यहाँ पे इसको रिफ्रेश कर देता हूँ। रिफ्रेश करने के बाद अब आप देखोगे कि इंटरफेस पूरा चेंज हो चुका है, राइट। अब ये यूट्यूब के ऑफिशियल की ही वीडियो है, तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो क्या कहता है दिस वीक एट यूट्यूब, ये वो क्रिएटिव कॉमन है। तो चलो मैं इसको प्ले करके दिखा देता हूँ। वॉल्यूम मैं इसकी ज़ीरो कर दूंगा, तो no doubt obviously original video के अंदर आवाज़ रहेगी। मैं इसको डाउन कर दूंगा ताकि आप मुझे सुन पाए। तो यहाँ पे आ रहा है this video is loading और यहाँ पे यूट्यूब का नामो निशान भी नहीं रहेगा, कोई इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएगा कि ये वीडियो एक्चुअली यूट्यूब पे होस्टेड है।
Hey
तो यहाँ पे आप इसको सुन लो।
Insiders, welcome to Creator Insider. My name is Abhinav. I'm a programmer.
होप सो आपने ऑडियो सुना होगा। यहाँ पे ये जो वॉल्यूम है अब मैं इसको ज़ीरो कर देता हूँ और यहाँ से क्वालिटी वगैरह को सही किया जा सकता है, स्पीड वगैरह को सही किया जा सकता है। तो ये वीडियो एक्चुअली यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे प्ले होगी, लेकिन यूज़र्स आपके LMS के ज़रिए, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम के ज़रिए इसको यूज़ कर पाएंगे और पढ़ पाएंगे। तो एक ज़बरदस्त चीज़ है ये, ना आपके सर्वर के ऊपर लोड आएगा, ना यूट्यूब की ब्रांडिंग यहाँ पे देखने को मिलेंगी, ऐसा कुछ भी यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। इससे ज़्यादा क्या चाहिए आपको। तो इसी तरीके से आपको अपने सारे वीडियोस को अपने कोर्स के अंदर एम्बेड करना है विद द हेल्प ऑफ ये आपका वीडियो वाला टूल, ठीक है। नेक्स्ट टाइम के लिए आप क्या कर सकते हो, डैशबोर्ड या फिर इस लोगो के ऊपर क्लिक कर देना और दूसरी यूआरएल को आप पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको वीडियोस वाला काम जो है वो पूरा करना है। चलिए जी, अब हमें क्या करना है, इसके बाद एक सर्टिफिकेट जनरेट करना है। यूज़र जब पूरा कर लेगा कोर्स तो उसको एक सर्टिफिकेट मिलना चाहिए, जब यहाँ से कंप्लीट लेसन वगैरह हो जाएगा। तो वो कैसे होगा, उस चीज़ के लिए आ जाओ डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आने के बाद मेक श्योर ट्यूटर LMS में जा करके जो हमारा एड ऑन्स का सेक्शन है, एड ऑन्स के सेक्शन में से आपने यहाँ से सर्टिफिकेट को एनेबल किया हो। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, मैंने कहीं ना कहीं उसको किया होगा। सो ये रहा हमारा सर्टिफिकेट, ये ऑन होना चाहिए। तो अब ये कैसे काम करता है, नीचे स्क्रॉल करो और यहीं पे एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, या फिर आई गेस वो ट्यूटर LMS के अंदर हमें सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद या तो इस कोने में आपको ऑप्शन मिलेगा या यहाँ मिल जाएगा। मेन हमारा ऑप्शन होना चाहिए ट्यूटर सर्टिफिकेट, इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे दुनिया भर के सर्टिफिकेट के लेआउट्स हैं, आपको जो पसंद आता है आप उसमें से उसके ऊपर सिंपली क्लिक कर दोगे। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। कहता है ऑथोराइज्ड नेम, कौन इस सर्टिफिकेट को इश्यू कर रहा है, तो यहाँ पे आप अपना नाम प्रोवाइड कर दो। कंपनी का क्या नाम है वो आप यहाँ पे प्रोवाइड कर दोगे, अपने कंपनी का नाम। क्या उस टीचर का नाम भी दिखाना है यहाँ पे, तो आप एनेबल कर सकते हो, बट ये थोड़ा सा ऑड लगता है देखने में और डिज़ाइन भी थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, तो मैं रिकमेंड नहीं करता पर्सनली। अब नीचे एक सिग्नेचर भी आएगा सर्टिफिकेट के ऊपर, आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक साइन है, तो वो साइन के लिए आप यहाँ से अपलोड कर देना अपनी साइन वाइट पेपर के ऊपर, फोटोकॉपी पेपर के ऊपर लिख करके, फोटो क्लिक करके यहाँ ले आना। व्यू सर्टिफिकेट, लोग सर्टिफिकेट देख सकते हैं, मैं कहा बिल्कुल देख सकते हैं। Certificate link in course completion email, एक बार जब पर्सन सर्टिफ ये हमारा कोर्स कंप्लीट कर ले तो उसका सर्टिफिकेट का जो लिंक भी है ना, वो क्या उसको ईमेल करना है, तो मैं कहता हूँ बिल्कुल कर दे। इससे क्या होगा, लोगों को बार बार जा कर के डाउनलोड नहीं करना पड़ेगा, वो ईमेल से आकर के क्लिक कर लेंगे और अपने सर्टिफिकेट को वेरीफाई भी कर लेंगे, थोड़ा आसान होगा ढूंढना। ये आपको करना है। तो अपने सिग्नेचर वगैरह अपलोड करो, सारे डिटेल्स पास करो, डिज़ाइन सेलेक्ट करो, सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक करो। चेंजेस सेव होने के बाद जब आप इसको पूरा कर लोगे, मैं आपको दिखाता हूँ इसको, मैं डायरेक्टली इसको कंप्लीट करके दिखा देता हूँ। तो मैंने इसको कंप्लीट कर दिया। अब अगर मैं आ जाऊँ अपने कोर्सेज़ के सेक्शन में, कोर्सेज़ के सेक्शन में आने के बाद अगर मैं यहाँ आ जाऊँ और पेंटिंग वाले पे हम दोबारा चलते हैं, तो यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँ तो आप देखोगे कंप्लीट कोर्स का एक ऑप्शन है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँ तो अब मेरे पास दो ऑप्शन है, दोबारा पढ़ना है या जनरेट करना है ग्रेड बुक या डाउनलोड सर्टिफिकेट। ये भी सारे ऑप्शंस हमारे पास आ चुके हैं। ग्रेड बुक भी हम देख सकते हैं या व्यू करना है सर्टिफिकेट को, तो आप पहले देख भी सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। तो मैं क्या करता हूँ, इसको पहले व्यू कर लेते हैं हम लोग।
तो ये न्यू टैब पे अलाउ नहीं कर रहा है, तो यहीं पे क्लिक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपका डिज़ाइन आ जाएगा। हो सकता है ये थोड़ा सा आपको ब्लर देखने को मिले, रीज़न इज़ मैं वीडियो को एडिट करूँगा, थोड़ी फाइल की साइज़ रिड्यूस करूँगा, तो हो सकता है क्वालिटी में कुछ फ़र्क आ जाए। आपके केस में प्रॉपर दिखेगा। स्टिल कुछ इशू आता है, सर्टिफिकेट के डिज़ाइन को आप चेंज कर सकते हो। अब ऑब्वियसली यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, मैं as an admin logged in था, मैंने आपको पहले ही बताया, तो मेरा नाम यहाँ पे एडमिन आएगा। यहाँ पे आपके स्टूडेंट का नाम आएगा, है सक्सेसफुली कंप्लीटेड, ये वो इतने आवर्स का कोर्स था, सिग्नेचर मैंने कुछ दिया नहीं है तो जेम्स स्मिथ है, नीचे आपका नाम, कंपनी का नाम, सर्टिफिकेट आईडी, कोर्स का नाम आ जाएगा। ये डिज़ाइन अगर आपको पसंद नहीं आता कोई बात नहीं, ऊपर बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन हैं जो काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट दे सकते हैं आपके सर्टिफिकेट को। और let's go with this one, ये भी कुछ खास नहीं है वैसे तो, हम देख लेते हैं जो थोड़ा सूटेबल लगे और ठीक ठाक लगे, या फिर एक काम करते हैं हम लोग ये वाला ट्राई कर लेते हैं। यहाँ क्लिक किया मैंने और यहाँ आकर के सेव सेटिंग्स, सेव हो जाने के बाद ज़रा इसको हम बैक कर लेते हैं, रिफ्रेश कर देते हैं। डाउनलोड सर्टिफिकेट का ऑप्शन भी है, व्यू का ऑप्शन भी है, और जहाँ तक मुझे लग रहा है ये पिछले वाला हिस्ट्री के अकॉर्डिंग ही उठा लेगा, बट स्टिल चलो हम लोग व्यू के ऊपर क्लिक करते हैं। तो इसमें आपको कुछ नहीं है, हिस्ट्री डिलीट करना पड़ेगा अगर ये आपको पिछला ही सर्टिफिकेट बार बार दिखाता है, नया ना दिखाए तो आपको ऐसा करना पड़ सकता है। बट चलो मेरे केस में यहाँ पे चेंज हो गया और यहाँ पे नाम थोड़ा फॉन्ट वगैरह अलग हो गया। तो सिमिलरली अलग अलग सर्टिफिकेट के डिज़ाइन को आप ट्राई करो, जो आपको पसंद आता है उस सर्टिफिकेट को आप रख सकते हो। और यहाँ से स्टूडेंट जो है अपना पीडीएफ जेपीजी फॉर्मेट में अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकता है। डाउनलोड होने के बाद उस पर क्लिक करके ऑब्वियसली उसको व्यू कर सकता है, प्रिंट आउट ले सकता है। और यहाँ पे क्वालिटी इसकी बहुत ज़्यादा हाई है। सिग्नेचर को अपने हाई क्वालिटी में रखना, यहाँ पे भी वो अच्छा दिखेगा और इसको प्रिंट लिया जा सकता है। तो देखा आपने कितना ज़्यादा आसान है इस प्रोसेस को करना। अब बात करते हैं Zoom मीटिंग को कैसे इंटीग्रेट करें इसके अंदर। तो ट्यूटर LMS में जा कर के, एड ऑन्स में जा कर के जूम को ऑन कर लेना और फिर आपको यहाँ पे जूम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जब आप ये कर लोगे तो बोलेगा setup your Zoom integration, API की और सीक्रेट की ये आपसे पूछने वाला है। ये कैसे जनरेट होगा, कहता है इस लिंक के ऊपर जाओ और जनरेट कर लो। मैंने कहा ठीक है। जब मैं यहाँ पे आया तो मेरे पास ये बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं और प्लेटफॉर्म्स के आइकन्स हैं। फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो साइन अप करना है और अगर ऑलरेडी अकाउंट है तो साइन इन करना है। यहाँ पे आप डेवलपर ये वो जो भी है सेलेक्ट करो, मैं एज इट इज़ छोड़ रहा हूँ इन सारी चीज़ों को और साइन अप के ऊपर क्लिक करें। साइन अप पे क्लिक करने के बाद अपना डेट ऑफ बर्थ जरा इसको प्रोवाइड कर दो। तो मैं यहाँ पे फटाफट से अपना डेट ऑफ बर्थ जो है वो प्रोवाइड कर देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ प्रोवाइड करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, कंटिन्यू पे क्लिक करें। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपसे आपका ईमेल एड्रेस पूछा जाएगा, वो प्रोवाइड करें। ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करने के बाद आप साइन अप पे क्लिक करें। आप चाहें तो एस एस ओ, गूगल और फेसबुक के ज़रिए भी यहाँ पे साइन अप कर सकते हैं।
साइन अप पे क्लिक करें। Video conferencing, activation, email sent, ये वो ऑप्शन आ चुका है। अब आपको क्या करना है, अपने जो भी आपने ईमेल एड्रेस प्रोवाइड किया है उस पर जा कर के देखो, मेरे केस में जीमेल वाला है, वहाँ पे एक वेरिफिकेशन लिंक आया होगा, तो आप चेक कर सकते हो। Zoom please activate your account लिख करके आ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद वेलकम टू जूम, नीचे आपका ईमेल एड्रेस और यहाँ से आपको उसको एक्टिवेट करना है। थोड़ा सा इसको मैं स्क्रॉल कर देता हूँ। स्क्रॉल करने के बाद एक्टिवेट अकाउंट का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करें। तो यहाँ पे हमारा एक स्टेप पूरा हो चुका है। पिछले पेज को आप चाहे तो कट कर लो, ईमेल को भी कट कर लो। Name, last name, email, confirm password, बड़ा ही सिंपल सा प्रोसीजर है। फटाफट मैं इसको प्रोवाइड कर देता हूँ। तो मैंने इसको डिटेल प्रोवाइड कर दिया, I am not a robot और I are you signing on behalf of a primary school वगैरह वगैरह। मैं कहा नो, यस नो, जो भरना है आपको भर लो और कंटिन्यू पे क्लिक करो। अब यहाँ पे आपसे ये ईमेल एड्रेस पूछेगा आपके डोमेन नेम वाला है तो ठीक है, वरना यहाँ पे स्किप का ऑप्शन भी है, स्किप कर सकते हो आप इस स्टेप को। और यहाँ से आपका एक पर्सनल मीटिंग यूआरएल मिल गया है, ये भी आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। इसके बाद आप उन दोनों टैब्स को यहाँ से कट कर सकते हो और यहाँ पे वापस आपको इसी पेज पे आना है, ट्यूटर LMS और जूम के अंदर। दोबारा आप यहाँ पे इस लिंक के ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद अगेन आप इसी पेज के ऊपर पहुंचोगे और इस बार आपको यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद ये आपसे लॉगिन क्रीडेंशियल्स मांगेगा जो आपने अभी अभी जनरेट किया था। अपना ईमेल और पासवर्ड प्रोवाइड करके साइन इन पे क्लिक करें। तो मैंने यहाँ पे डिटेल्स प्रोवाइड कर दिए हैं। सिंपली साइन इन के ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। तो अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हो मैं लॉगिन हो चुका हूँ और मेरे प्रोफाइल का जो भी नेम था वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और ऑब्वियसली आपका नेम वगैरह का एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन है डेवलप का, लॉगिन के बाद ये दिखेगा, ध्यान देना। बिल्ड ऐप का एक ऑप्शन है, हमें एक एप्लीकेशन बिल्ड करना पड़ेगा। हो सकता है आपको दो बार एक्सेप्ट करने को बोले कुछ एग्रीमेंट्स, एक्सेप्ट के ऊपर आप क्लिक करें ताकि आप इस पेज तक पहुंच पाओ। यहाँ पे देख रहे हो जनरेट एपीआई कीज, ये सारे ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं JWT के अंदर। आप लर्न मोर पे क्लिक करके इसके बारे में और डिटेल में रीड आउट कर सकते हो। हम फिलहाल के लिए यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे। कहता एप्लीकेशन का नेम बताओ, कुछ भी नाम रख सकते हो, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया ट्यूटर LMS और इसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक करें। क्रिएट होने के बाद कुछ ऐसे इंटरफेस पे आपको लेकर के आएगा। अगर नहीं आता है दोबारा क्रिएट पे क्लिक करना और कुछ सेकंड वेट करना, ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा। कहता है एप्लीकेशन नेम जो हमने बनाया वो, एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दे दो इसके बारे में कि आप यहाँ पे यूज़ करने वाले हो इसको। हो सकता है ना आपने एक से ज़्यादा बनाया हो तो दे सकते हो उस केस में। कंपनी नेम में स्टूडेंट डाल दो, फ्रीलांसर डाल दो, जो आपका मन करता है वो रखो, लेकिन ये फिल करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे यूट्यूब चैनल का नाम ही डाल दिया cyber warriors.
नीचे स्क्रॉल करते हैं और ये मुझसे पूछ रहा था नाम और ईमेल प्रोवाइड करो, मैंने उसको प्रोवाइड कर दिया है। बाकी जो है वो ऑप्शनल है लिंक्स का सेक्शन, तो इसको ऑब्वियसली मैं छोड़ने वाला हूँ। और नीचे स्क्रॉल करते हैं, कंटिन्यू पे क्लिक करें। कंटिन्यू पे क्लिक करते ही आपको एपीआई की देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको एक टोकन देखने को मिलेगा। नीचे स्क्रॉल करके देख लेते हैं और कोई चीज़ हमारे पास यहाँ पे नहीं है। एपीआई की और सीक्रेट की से हमें मतलब है। यहाँ इस पेज पे अगर आप देखोगे तो ये भी वही मांग रहा है, एपीआई की और सीक्रेट की। ध्यान दे ये चीज़ें किसी को ना दिखाए वरना हैकिंग वगैरह हो सकती है और आपके मीटिंग के अंदर कोई भी खामखा एंट्री कर लेगा या आपके बिहाफ पे होस्ट कर लेगा। तो मैं इसको कॉपी पेस्ट करते टाइम कुछ चीज़ों को हाइड करूंगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको सिंपली कॉपी के ऊपर क्लिक करना है, एपीआई की हो गया कॉपी, अपने WordPress के इंटरफेस पे आ जाओ और यहाँ पे राइट क्लिक करके उसको कर देना है पेस्ट। सिमिलरली आपको जाना है मार्केट प्लेस पे वापस और एपीआई सीक्रेट की को कर लेना है कॉपी, और अगर आपको इसको चेंज करना हो तो रीजनरेट भी आप कर सकते हो। ऑब्वियसली मैं इस ट्यूटोरियल के बाद इसको रीजनरेट करके चेंज कर दूंगा। यहाँ पे आते हैं और सीक्रेट की को भी मैं यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट। पेस्ट करने के बाद आपको चेक एपीआई पे क्लिक करना है ताकि यहाँ पे आपको सक्सेसफुल का एक मैसेज आ जाए। अगर कोई भी एरर आता है तो आप इस एपीआई की को रीजनरेट करें और फिर ट्राई करें, फिर नहीं होता है तो एक दो और रीजनरेट करें। हो सकता है किसी को प्रॉब्लम देखने को मिले, डेट्स वाई मैंने पहले ही इन्फॉर्म कर दिया। ये हो जाने के बाद आपको सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक करना है। चेंजेस सेव होने के बाद आप क्या कर सकते हो, ऑल मीटिंग के सेक्शन में आ सकते हो। जो भी मीटिंग आपने बनाए होंगे वो यहाँ पे दिखेगा। एपीआई वाले ऑप्शन पे तो हम ऑलरेडी थे, सेटिंग्स के ऊपर जा कर के आप यहाँ पे देख सकते हो। ज्वाइन बिफोर होस्ट, अगर आप इसको एनेबल कर दो तो जो आपके स्टूडेंट्स होंगे ना, आप मीटिंग में आओ ना आओ लेकिन टाइम से पहले वो ज्वाइन करके वेट कर सकते हैं आपका। तो ऑब्वियसली ये एक अच्छा फीचर है, आप इसको एनेबल यहाँ से कर सकते हो, ठीक है। होस्ट अ वीडियो, अब इसमें क्या होगा, आप मीटिंग कर सकते हो और साथ में कोई वीडियो भी स्क्रीन पे शेयर कर सकते हो। सेम पार्टिसिपेंट के लिए है, म्यूट पार्टिसिपेंट्स के लिए है कि लोगों के माइक म्यूट रहेंगे। और यहाँ पे अगर आप एनफोर्स लॉगिन को टिक लगा दोगे तो क्या होगा, इससे जो लॉग्ड इन रहेंगे जूम में वही यहाँ पे आपके मीटिंग को ज्वाइन कर सकते हैं। और ये आप दे सकते हो कि भैया इस मीटिंग को रिकॉर्ड कोई कर सकता है, नहीं कर सकता है, और आप रिकॉर्ड कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, लोकल ड्राइव पे, जूम क्लाउड पे, नो रिकॉर्डिंग। तो इन ऑप्शंस को आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना। एक बार आपका ये हो जाता है तो आप एक तो पहली बात तो इसको आप कट ही कर सकते हो। तो आप क्या करोगे, ट्यूटर LMS पे आपको चले जाना है यहाँ से कोर्सेज के सेक्शन पे। वो जो हमारा पेंटिंग वाला कोर्स था उसके अंदर ज़रा हम एक यहाँ पे मीटिंग जनरेट करते हैं। तो मैं न्यू टैब पे आकर के कोर्स के सेक्शन में जा रहा हूँ और नीचे स्क्रॉल करके यहाँ से जाएंगे हम पेंटिंग वाले कोर्स पे, कंटिन्यू कोर्स। तो ये आपका ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपके चैप्टर्स हैं, आपका असाइनमेंट है, Quiz है।
अब मैं क्या कर रहा हूँ, पिछले वाले इंटरफेस पे आकर के पेंटिंग को ज़रा हम यहाँ से कोर्स के सेक्शन से एडिट करेंगे। क्योंकि मैंने जूम कॉन्फ़िगर कर लिया है तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, connect with your students Zoom, students using Zoom. Create meeting के ऊपर आपको क्लिक करना है। ध्यान दें, एक बार ये लोडिंग खत्म हो जाए तो क्लिक करें यहाँ पे। तो अब ये मेरे सामने Zoom मीटिंग का मीटिंग क्रिएट करने का एनवायरनमेंट लेकर के आया है। यहाँ पे क्लिक करके आप सेलेक्ट कर लेना कौन इस मीटिंग को बना रहा है। मैं पहले ही क्लैरिफाई कर दूं, ऐसा हो सकता है कि एडमिन को मीटिंग क्रिएट करने में प्रॉब्लम्स आए, क्योंकि ट्यूटर LMS मैंने यहाँ पे स्टडी किया है, एडमिन्स को अलाउ नहीं करता है। तो आप क्या कर सकते हो कि आपकी वेबसाइट में ना यहाँ पे इंस्ट्रक्टर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है। आप पहले तो एज एन एडमिन से लॉग आउट हो जाना और इंस्ट्रक्टर रजिस्ट्रेशन पे जा करके अपनी डिटेल्स पास करके रजिस्टर करना। करंटली मैं तो लॉग्ड इन हूँ एज एन एडमिन, तो ये उन्हीं डिटेल्स को उठा लेगा। तो आप टीचर्स को रजिस्टर करोगे, टीचर मीटिंग क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। एडमिन क्यों नहीं कर सकता? इसके पीछे का लॉजिक ये है कि भाई एडमिन तो वही पर्सन है जो इस वेबसाइट को बना रहा है, डेवलपर है, तो उसका इस मीटिंग से कोई लेना देना नहीं है, मीटिंग का टीचर से लेना देना है, ठीक है। तो आपको लॉगिन भी क्या करना पड़ेगा, वेब, अपने वेबसाइट का नाम और साथ में डब्ल्यू पी माइनस एडमिन लिख करके उसी अकाउंट को लॉगिन करोगे इंस्ट्रक्टर वाला। डैशबोर्ड में आपको ऑलमोस्ट वही ऑप्शन मिल जाएंगे, वहाँ से आप मीटिंग जनरेट करोगे। प्रोसेस वही है। तो यहाँ पे मीटिंग का नेम आपको क्या देना है, तो मैंने कहा first meeting for Q and A. इसके बारे में शॉर्ट समरी बता सकते हो आप, मीटिंग कब होने वाला है, उसका टाइम क्या होगा, कितने मिनट कितने सेकंड्स का होगा। वो जो रिकॉर्डिंग वाली फैसिलिटी पीछे थी वो यहाँ भी है। कोलकाता का टाइम जोन सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं यहाँ पे। कोलकाता का टाइम जोन मैं यहाँ से सेलेक्ट कर रहा हूँ और सेलेक्ट करने के बाद इस मीटिंग का एक पासवर्ड दो, ऑब्वियसली ताकि अनवांटेड लोग यहाँ पे ना आ पाए। तो एक पासवर्ड भी प्रोवाइड कर दिया मैंने इसको और सेव मीटिंग के ऊपर आपको क्लिक करना है, यहाँ पे एक डेट पास करके डेट टाइम को भी फिल करना है और साथ में आपको यहाँ पे सेव मीटिंग के ऊपर क्लिक करना है। देख पा रहे हो, मीटिंग हैज़ बीन सेव्ड। अगर अब आप जूम के ऊपर क्लिक करो तो यहीं पे ऑल मीटिंग के सेक्शन में आपको ये देखने को मिल जाएगा। अगर आपको इमीडिएटली स्टार्ट करना है तो आप यहाँ से स्टार्ट मीटिंग पे क्लिक कर सकते हो, ठीक है। मीटिंग आईडी, आपका पासवर्ड वगैरह आपको दिख जाएगा जो आप स्टूडेंट के साथ शेयर करोगे। ऑलराइट, अब अगर हम जाते हैं यहाँ पे अपने वेबसाइट के इस पैनल में और यहाँ स्टूडेंट जब आएगा तो रिफ्रेश करेगा तो उसको हो सकता है हम दिखा दें एवरी संडे हम अपने कोर्सेज के लिए इस टाइम पे लाइव रहते हैं जूम पे, तो लोग हमसे इंटरेक्ट कर सकते हैं, तो वो एक अच्छा एडवांटेज है। सेटिंग्स को लोड होने में कुछ टाइम लग सकता है, जैसे आपका Quiz आया है यहीं पे आपका मीटिंग भी आपको देखने को मिलेगा।
ये डिपेंड करता है आपने किस दिन का शेड्यूल किया हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग भी हो सकता है यहाँ पे उस टाइम के हिसाब से आपको शो करे स्टूडेंट को, ज़्यादा पहले भी ना करे शो और बाद में भी शो ना करे, राइट। तो ये यहाँ पे शो हो जाएगा, डोंट वरी अबाउट दैट। तो आपकी मीटिंग यहाँ पे शो हो जाएगी। जब भी आपको स्टार्ट करना हो उस मीटिंग को, स्टार्ट मीटिंग के ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है। लॉन्च मीटिंग करते ही आप मीटिंग को लॉन्च कर पाएंगे। ऑलराइट, तो इस तरीके से आपको जूम के ऊपर अपने मीटिंग को कॉन्फ़िगर करना है। और अगर स्टिल आपका इशू अराइज होता है यहाँ वाला, तो मैंने आपको बताया इंस्ट्रक्टर मीटिंग को क्रिएट कर पाएंगे, वो ज़्यादा कन्वीनियंट है। और मैं अभी एडमिन अकाउंट से आपको सिखा रहा हूँ। अब मैं यहाँ से इंस्ट्रक्टर रजिस्ट्रेशन वाले पेज को कट कर रहा हूँ और आ जाते हैं अपने मेन पेज पे। तो हमने यहाँ पे सर्टिफिकेट भी जनरेट कर लिया, जूम मीटिंग को भी इंटीग्रेट करके देख लिया, हमने ग्रेडिंग के सिस्टम लगाए हैं, स्टूडेंट के एनरोलमेंट के सिस्टम भी लगाए हुए हैं, मार्क्स कैलकुलेट हो रहे हैं, परसेंटेज कैलकुलेट हो रहे हैं, और इन शॉर्ट जो भी मैंने आपको दिखाया वो यहाँ पे जनरेट हो करके रेडी है। इवन हमारा ग्रेड बुक भी तैयार है, Quiz भी है, असाइनमेंट्स भी है। इसमें और भी बहुत सारे फीचर्स हैं, हमने काउंट किया था 18 चीज़ें हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हो। काफ़ी अच्छे फीचर्स हैं जो कि आपको मिल जाएगा। और इन सबको बाय करने के लिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया एक रुपया भी आपको खर्चने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि डोमेन रेसर के इस LMS hosting plan के अंदर आपको ये सारी चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाती है। तो हमारा पूरा का पूरा फंक्शनैलिटी एडवांस्ड LMS आप इसको कह सकते हो। ऑब्वियसली इसमें प्रीमियम फीचर है, प्रो फीचर है, वो बन करके यहाँ पे तैयार हो चुका है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.